हेलो एवरीवन, तो आज इस वीडियो में हम class 11 english snapshot book का chapter 2 the address रीड करेंगे और जो कि लिखा गया है मार्गा मिंको द्वारा। तो सबसे पहले इस स्टोरी के कैरेक्टर्स देख लेते हैं। तो पहला कैरेक्टर है Mrs S and second character Mrs S daughter, जो कि इस स्टोरी की राइटर भी हैं, ऑथर भी हैं। और थर्ड कैरेक्टर है Mrs Dorling एंड फोर्थ है डॉर्लिंग्स डॉटर। तो चारों ही लेडी कैरेक्टर है। तो ये जो स्टोरी है the address, उसमें ये जो हॉलैंड सिटी की स्टोरी है। तो जब हॉलैंड में युद्ध का टाइम चल रहा था, वार का टाइम चल रहा था, तब इसमें जो एक फैमिली थी Mrs S, ये जो फैमिली थी उनको काफ़ी डर लग रहा था कि शायद उनको घर छोड़ के जाना पड़ेगा। और ये जो Mrs Dorling थी ये इनकी नेबर थी। तो Mrs Dorling Mrs S को बोलती हैं कि आप अपना जो सारा सामान है वो मेरे घर पर रख दीजिए, वो मैं सेफली अपना सारा सामान आपका रखूंगी। इन फ्यूचर अगर आपको आपके घर में अगर आपको अपना घर छोड़कर भी जाना पड़ता है यहाँ से, तब भी आपका जो आ, सामान है सब सेफ रहेगा। तो Mrs S Mrs Dorling की बात को एग्री करती हैं और अपना सामान डॉर्लिंग को ले जाने देती हैं। तो डॉर्लिंग एक एक करके Mrs S का सारा सामान जो कॉस्ट कॉस्टली स्टफ था वो अपने घर ले जाती हैं। तो उसके बाद Mrs S अपनी डॉटर डॉटर को ये सारी बात बताती हैं और उस Mrs Dorling का Address अपनी बेटी को दे देती हैं कि इन फ्यूचर तुम इनके घर से अपना सामान ले सकती हो। तो ये जो स्टोरी है इसमें आ, काफी सालों बाद फिर Mrs S की जो डॉटर है वो Mrs Dorling के घर पर पहुंचती हैं और उसके बाद आ, क्या होता है वो हम इस स्टोरी में आगे देखेंगे। तो ये स्टोरी स्टार्ट होती है जब हमारी जो राइटर है वो उस Address पे पहुंचती है जो उसकी माँ ने दिया था कि यहाँ पर सारे सामान मिलेंगे उसके। आ, तो वो उस गेट की रिंग बजाती है और एक लेडी उस गेट को ओपन करती है। तो स्टोरी को रीड करते हैं।
Do you still know me I asked. तो राइटर पूछती है उस लेडी से कि क्या तुम मुझे जानती हो? The woman looked at me searchingly. She had open the door a chink. तो सर्चिंगली का मीन्स होता है कि वो उसे पहचानने की uh, कोशिश करती है, वो उस तरह से देखती है उसको कि उसको पहचान सके। Open the door a chink, chink means होता है कि जो गेट है उसने पूरी तरह से ओपन नहीं किया, थोड़ा सा ओपन किया। तो the woman looked at me searchingly कि वो उसको पहचानने की कोशिश करने लगी, उसकी तरफ देखने लगी। She had open the door a chink, उसने जो गेट था वो थोड़ा सा ही ओपन किया था, फुल ओपन नहीं किया था। I came closer and stood on the step. तो जब उसे लगा कि वो उसे पहचान नहीं पा रही है तो वो थोड़ा सा जो राइटर थी वो थोड़ा गेट के और पास में आ जाती है और स्टे, स्टेप पर खड़ी हो जाती है। स्टेप मीन्स गेट के बाहर जो स्टेयर्स लगी होती हैं उस पर वो आके खड़ी हो जाती है। तो I came closer and stood on the step कि वो जो मैं और ज्यादा पास आ गई और सीढ़ियों पर खड़ी हो गई। No I don't know you. तो वो लेडी उसको बोलती है कि नहीं मैं तुमको नहीं जानती हूँ। I am Mrs S daughter. तो जो राइटर होती है वो अपना इंट्रोडक्शन देती है कि मैं Mrs S की बेटी हूँ, कि शायद वो मेरी माँ के नाम से वो लेडी मुझे पहचान ले। She held her hand on the door as though she wanted to prevent it opening any further. Prevent means होता है किसी चीज से बचाना। तो यहाँ पर जो लेडी थी वो गेट को होल्ड किए हुए रहती है ताकि वो जो गेट है वो पूरा ओपन ना हो जाए। तो she held her hand on the door, वह डोर पर अपना आ, को पकड़े रही। As though she wanted to prevent it opening any further, क्योंकि वो गेट को पूरा नहीं खोलना चाहती थी, उससे बचाना चाहती थी कि गेट पूरा ओपन ना हो जाए। Her face gave absolutely no sign of recognition. Uh, she kept staring at me in silence. उसके फेस से बिल्कुल भी रिकग्निशन मीन्स कि ऐसा बिल्कुल भी uh, uh, प्रतीत नहीं हो रहा था कि uh, उसने उसको पहचान लिया है और वो कंटिन्यूअसली उसको घूर रही थी, मतलब उसको पहचानने की कोशिश कर रही थी। स्टेयरिंग मीन्स घूरना किसी को। तो वो उसको पहचान, उसके फेस से बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि उसने उस राइटर को पहचान लिया है और वो उसको लगातार घूर रही थी। Perhaps I was mistaken. I thought perhaps it isn't her. तो जब उसने उसको नहीं पहचाना, उसके माँ के नाम बोलने पर भी नहीं पहचाना, तो राइटर को लगने लगा कि मैंने गलती कर दी है कि शायद यह वो लेडी नहीं है। I had seen her only once fleetingly and that was years ago.
फ्लीटिंगली मीन्स होता है वेरी शॉर्ट टाइम, क्या कुछ समय के लिए। तो आई हैड सीन हर, मैंने उनको देखा था केवल एक बार और वो भी बहुत थोड़े टाइम के लिए। And that was years ago, और बहुत साल पहले की बात है कि बहुत साल पहले मैंने उनको थोड़े से टाइम के लिए ही देखा था, इसलिए हो सकता है कि ये, ये जो है वो वाली लेडी ना हो। It was most probable that I had rung the wrong bell, कि ये बहुत ज़्यादा संभावना है कि मैंने किसी गलत दरवाजे की बेल बजा दी है, कि मैं गलत Address पर पहुँच गई हूँ। The woman let go of the door and stepped to the side. तभी वो जो लेडी थी वो साइड से हो जाती है, गेट पूरा ओपन कर देती है। तो she was wearing my mother's green knitted cardigan. तो वो जो लेडी थी वो ग्रीन कलर का नीटेड कार्डिगन पहनी हुई थी जो कि उसकी माँ का था। She was wearing my mother's green knitted cardigan. तो उसने देखा कि वो जो लेडी है उसकी माँ का कार्डिगन पहनी हुई है ग्रीन वाला, तो उसने अपनी माँ के कार्डिगन को पहचान लिया था। The wooden buttons were rather pale from washing. उसके जो बटन थे आगे के सामने के जो बटन थे वो धुल धुल कर क्या हो गए थे, उनका कलर निकल गया था। मीन्स उसने उस कार्डिगन को, को बहुत ज्यादा यूज कर चुकी थी वो lady. She saw that I was looking at the cardigan and half hid herself again behind the door. तो जब उस लेडी ने देखा कि राइटर ने राइटर उसके कार्डिगन को देख रही है और उसको पहचान पहचानने पहचान रही है, तो वो उसने दोबारा से अपने आप को दरवाजे के पीछे हाइड कर लिया, छुपा लिया। But I knew now that I was right. लेकिन तब तक मैं ये समझ चुकी थी, मैं कौन, वो राइटर। तो तब तक वो राइटर क्या थी, वो ये समझ चुकी थी कि वो सही है, कि I knew now that I was right, कि मैं ये जान गई थी कि मैं सही थी, कि ये वही लेडी है और मैं एकदम सही Address पर आई हूँ। Well you knew me my well you knew my mother I asked. तो तब उस राइटर ने उससे बोला कि uh, मतलब तुम मेरी माँ को जानती हो। तो जो राइटर थी वो समझ गई थी कि इसने मुझे पहचान लिया है, इसने मेरी माँ को भी ये जानती है, लेकिन ना पहचानने का ये एक ड्रामा कर रही है कि मैं नहीं जानती। Have you come back said the woman, I thought I I thought that no one had come back. तो उस लेडी को भी लग गया कि वो अब पकड़ी जा चुकी है, उसने उस कार्डिगन को पहचान लिया है। तो वो फिर कहती है हैव यू कम बैक, क्या तुम वापस आ गए हो? I thought that no one had come back, मैंने तो सोचा था कि कोई भी वापस नहीं आएगा। तो ये लेडी ये मानकर चल रही थी कि कोई भी वापस नहीं आएगा अपने सामान लेने, और वो उन सामानों को मजे से यूज कर रही थी।
ओनली मी, केवल मैं। तो राइटर ने उसको आंसर दिया कि केवल मैं वापस आई हूँ। A door open and closed in the passage behind her, a musty smell emerged. तो जो लेडी थी उसके पीछे एक दूसरा गेट ओपन और क्लोज हुआ, क्लोज हुआ, जिसमें से एक मस्टी स्मेल मतलब सीलन के जैसी कुछ बदबू आ रही थी। I regret I can not do anything for you. तो वो लेडी उस लेडी राइटर को बोलती है कि I regret, मुझे क्षमा करें, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं कर सकती हूँ। I have come here specially on the train. I wanted to talk to you for a moment. तो राइडर उस लेडी को बोलती है कि मैं यहाँ पर स्पेश बहुत ही स्पेशली ट्रेन से ट्रेन से आई हूँ यहाँ पर आपसे मिलने के लिए। I wanted to talk to you, मैं थोड़े से टाइम के लिए आपसे बात करना चाहती हूँ। It is not convenient for me now, said the woman. I can't see you. Another time. तो लेडी उसको बोलती है कि ये सही समय नहीं है मेरे लिए बात करने का, कि मैं तो आ, किसी और टाइम आना। तो वो उसको टाल देती है कि यह सही समय नहीं है। She nodded and cautiously uh, closed the door as though no one inside the house should be disturbed. तो वो ऐसा बोल देती है उसको कि ये कन्वीनियंट टाइम नहीं है मेरे लिए, मैं आप तुमसे इस समय बात नहीं कर सकती, और बहुत ही धीरे से उस गेट को बंद कर देती है। और इतने धीरे से बंद करती है कि ताकि घर के जो अंदर कोई भी डिस्टर्ब ना हो, किसी को भी पता ना चले एक तरह से। I stood where I was on the step. तो वो जो राइटर थी वो वहीं पर खड़ी रह गई, स्टेयर्स पर ही खड़ी रह गई। The curtain in front of the bay window moved. तो जब वो वहीं पर खड़ी थी तभी उसने देखा कि उस दरवाजे की एक विंडो का जो कर्टेन मतलब जो पर्दा है वो थोड़ा सा मूव हुआ, मीन्स कोई उसको देख रहा था। Someone stared at me and would then have asked what I wanted. तो uh, उसको ये लगा कि कोई उसको uh, देख रहा है वहां से विंडो से, और उसने उस लेडी से पूछा है कि वो क्या चाहती थी, मतलब जो बाहर जो कोई भी आया था उसने उसको क्या चाहिए था, उस लेडी से वो पूछने लगी। Oh nothing, the woman would have said, it was nothing. तो उसने उस लेडी ने उसे कहा होगा कि वो कुछ नहीं, वो कुछ नहीं चाहती थी, तो ऐसा उसको बाहर से इस तरह से लगा। I looked at the name plate again. तो राइटर ने फिर से उस नेम प्लेट को देखा, उस घर दरवाजे के बाहर जो नेम प्लेट लगी हुई थी। Dorling it said in black letters on white enamel, and on the jamb a bit higher the number number forty six. तो बाहर जो नेम प्लेट लगी हुई थी उस पर बहुत ही बड़े बड़े ब्लैक लेटर्स में नंबर 46 लिखा हुआ था और डॉर्लिंग मीन्स उनका सरनेम, जो घर में रहते थे उनका सरनेम वहाँ पर उस नेम प्लेट पे लगा, लगा हुआ था। उसने दोबारा से उस नेम प्लेट को देखा। As I walked slowly back to the station, I thought about my mother who had given me the address years ago. तो वो राइटर थी वापस अपने घर जाने के लिए ट्रेन से जा स्टेशन की तरफ जाने लगी वापस लौटने के लिए। तो as I walk slowly back to the station, कि जब मैं वापस स्टेशन की तरफ धीरे धीरे जाने लगी, I thought about my mother, मैंने अपनी माँ के बारे में सोचा। Who had given me the address, जिसने कि मुझे ये एड्रेस दिया था, ईयर्स अगो, काफी साल पहले जिसने मुझे ये एड्रेस दिया था। इस वीडियो में अभी इतना ही, और ऐसे ही अदर एजुकेशनल वीडियो के लिए इस चैनल dynamic bees को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपका कोई ऐसा टॉपिक है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आपको, आप उस टॉपिक को मेरी मेल आईडी पर मेल कर सकते हैं। Thank you.